हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ramjikipathshala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये चीज पूछना कि कैसे हैं आप सब, तो ये तो कहीं ना कहीं नाइंसाफी ही है आज के समय में, क्योंकि कल पूरे आ, कल पूरा दिन आपका पेट का पेपर रहा। पूरे दिन का मतलब कल की दो मीटिंग में आपका पेपर रहा। आज की मीटिंग का पेपर खत्म हो चुका है और अब शाम की मीटिंग का पेपर आपका चलना चालू हो जाएगा। ठीक है, अब ऐसे में आ, इसके बारे में कुछ बात करनी जरूरी है। उसमें एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पेपर जो है वो आपका किस प्रकार का आ रहा है। ठीक है, आया है क्योंकि तीन मीटिंग तो आपकी हो ही चुकी है। ठीक है, कल की बात की जाए, कल की दो हो गई, आज सुबह की एक हो गई है और शाम की मीटिंग भी उसमें कुछ बदलेगा नहीं, तो यहीं पे वो एक मोटा मोटा आइडिया आ जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कितने बच्चे मतलब पेपर में अटेम्प्ट कर रहे हैं, कितने लोग बैठ रहे हैं। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पेपर है जो एक कटाक्ष के रूप में है कि पेट के आधार पर अब सीधे नौकरी मिलने वाली है। कैसे मिलेगी वो हम यहां पर एक बार समझेंगे और कुछ चीजों को यहां पर जानने का हम प्रयास करेंगे। सबसे पहले पेपर की यदि बात करी जाए तो अभी आपको पता है इस बार तीसरा पेपर है। कौन सा? तीसरे साल का पेपर है। सबसे पहले 2021 में हुआ था, फिर 22 में हुआ था, फिर 23 में हुआ। तो सबसे पहले वाला जो पेपर आया था 2021 में, वो सामान्य आप कह सकते हैं कि उसमें एक नॉर्मल बच्चा भी एक अच्छा स्कोर करके करके आ रहा था, तो वो पेपर नॉर्मल की स्थिति में आपका था। अगर आप 2022 में जाओ तो कुछ लेवल पिछले साल जो संभवतः 15-16 अक्टूबर को पिछले साल आपका पेपर हुआ था, तो उसमें जो आपका पेपर का लेवल था वो आपका आ, कुछ मॉडरेट लेवल तक गया था, कुछ मध्यम स्तर तक गया था, वो ठीक है। पर इस बार जो 2023 का पेपर हो रहा है इसको मैक्सिमम बच्चे कठिन बोल रहे हैं। ये बच्चों के द्वारा बताई गई एनालिसिस के आधार पर है और पेपर को देखने के से लग रहा है। अब यहां पर कठिन की परिभाषा क्या है कि आप परीक्षा किसकी ले रहे हो? आप परीक्षा ले रहे हो कौन सी? टेंथ टेंथ लेवल की। कहां पे मैंने लिखा है? मैंने यहीं पे इसमें लिखा है, लिख देता हूं मैं दोबारा से। आप परीक्षा ले रहे हो टेंथ लेवल की, ठीक है, यानी कि आप इसके आधार पर कौन कौन सी भर्ती कराओगे? विभिन्न विभागों में आप टेक्निकल भर्ती भी कराओगे, आईटीआई इंस्ट्रक्टर की भर्ती कराओगे, ठीक है। मतलब इसमें वो लोग भी बैठे हैं जिनका जनरल कंपटीशन से उतना ज्यादा मतलब नहीं है। आप लेखपाल की परीक्षा लोगे समझ में आता है, आप बीडीओ की परीक्षा लोगे समझ में आता है, आप लोअर पीसेस की परीक्षा लोगे समझ में आता है, बट आप गन्ना पर्यवेक्षक को भी तो भर्ती करोगे, आप वीपीओ को भी तो भर्ती करोगे, चलो वीपीओ को भी छोड़ो आप, ठीक है, आप नर्सेस को भी तो भर्ती करोगे, आप जूनियर असिस्टेंट को भर्ती करोगे, आप बहुत सारी टेक्निकल पोस्ट निकालोगे, अलग अलग पोस्ट निकालते हो। तो क्या ये लेवल जो आपने यहां पर बना दिया है, ये कठिन लेवल बना दिया है, ये इस टेंथ लेवल के हिसाब से उपयोगी है? और क्या आप यहां से सीधे नौकरी देना चाह रहे हैं? या मतलब आप इसके बाद कुछ नहीं होगा, पेट के आधार पर ही हम क्या काम करेंगे, नौकरी देंगे। तो आपको पता होना चाहिए। पहली बात तो ये जो चीज है, एक बार यहाँ पे पहले एक बार आगे बढ़ के बात कर लेते हैं, फिर बताता हूं मैं आपको। यहाँ पर आप मतलब इसमें देखो, यहां पर कि ये टेंथ बेस आपका एग्जाम है, उसके बाद क्वालिफाइंग इन नेचर है, और ये कहने मात्र के लिए क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। यानी कि देखो जैसे जैसे टेट का एग्जाम होता है तो क्वालिफाइंग इन नेचर है कि भाई अगर जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का बच्चा है तो नब्बे ले आएगा, और आपका ओबीसी वाला बच्चा है तो बयासी या पिचासी ऐसा कुछ है, तो इतने मार्क्स यदि ले आएगा तो उसका वो आराम से सुपर टेट में बैठेगा या आने वाली भर्तियों में बैठेगा। बट आपके यहाँ पे तो ऐसा कुछ भी नहीं है। और ये पेपर जो होते हैं ना वो नॉर्मल होते हैं, बहुत उनका लेवल बढ़ता नहीं है, और जो लेवल उनका रहता है प्रतिवर्ष वही लेवल उनका रहता है, कोई उसमें घटोतरी बढ़ोतरी नहीं होती। पर आप तो इसको साल दर साल टफ करते चले जा रहे हो, जैसे कि इसके आधार पर ही आप नौकरी दोगे, तो ये मतलब बच्चों के साथ आप क्या करना चाह रहे हो। अच्छा, फॉर्म निकलते नहीं है, ठीक है। UPSSSC 2021 की पैट के आधार पर जो जो 2021 की भर्ती निकली थी वो अब तक कंप्लीट नहीं हुई। एक नर्स वाली तो पूरी आपने कर दी है, बट लेखपाल वाली कंप्लीट नहीं हुई, और चीजें मतलब सब पेंडिंग पड़ी हुई हैं। 2022 के आधार पर जो भर्ती है वो सब लटकी पड़ी हैं। तेईस में मतलब नोटिफिकेशन पैट का हर साल आ रहा है, जिससे ये लगता रहा है कि हाँ भाई कुछ ना कुछ काम हो रहा है, परंतु इस इस एग्जाम की कोई भी उपयोगिता नहीं है, क्योंकि न तो आपने कोई एक पर्टिकुलर कट ऑफ यहां पर रख रखी है, जैसे टेट में रख रखी है भाई इतने, तो बच्चे को कम से कम ये आइडिया तो रहे बेचारे को कि मैं इतने करके आऊंगा, इतने में करके आऊंगा, मेरा काम हो जाएगा। और आपको परीक्षा परीक्षा के स्तर को उसी हिसाब से मेंटेन रखना चाहिए। उसके बाद आप कट ऑफ लगाओ, फिर दूसरे मेंस में बैठाओ, कोई तरीका नहीं है। बेतरतीब तरीके से ये बच्चों के जीवन के साथ आप लोग जो खिलवाड़ कर रहे हैं ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। भगवान देख रहे हैं, और आ, जो आयोग है, आयोग के अधिकारियों को भी और चेयरमैन साहब को भी ये चीज देखनी चाहिए, समझनी चाहिए कि बच्चों की प्रॉब्लम है। आप प्रतिवर्ष क्वेश्चन का लेवल बढ़ाते चले जा रहे हो। आप लेवल में देखो, लेवल में क्या है, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आपने डिटेल सिलेबस दे रखा है, उस डिटेल सिलेबस में से भी बाहर चीजें जा रही हैं, ठीक है। अब देखो कुछ आपने अतरंगी क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिए। अब गांधी जी ने लंगोटी लगाना कब शुरू करा, ये कोई क्वेश्चन होते हैं क्या पूछने वाले, ठीक है। अब बच्चा ये पढ़ेगा गांधी जी की लंगोटी, गांधी जी ने अपनी लंगोटी कब लगाई है, ये कोई लॉजिक है? आपको अगर जांचना है बच्चे को तो उसको डे टू डे टाइम पे आप जांचो, ठीक है। आप मैथ में जांच रहे हो, ठीक है, उसकी आ, मतलब तार्किक शक्ति को जांच रहे हो, रीजनिंग में उसकी तार्किक शक्ति को जांच रहे हो, हिंदी में उसके भाषा कौशल को जांच रहे हो, अंग्रेजी में उसके भाषा कौशल को जांच रहे हो। आप इतिहास में जब जाओ आप तो उससे ये जानने की कोशिश करो जिससे उसके जीवन में प्रभाव पड़ता है, जिससे आसपास जीवन में प्रभाव पड़ता है। आप सिंधु घाटी सभ्यता पूछो, आप चीजें पूछो, आप गांधी जी के असहयोग आंदोलन से पूछो, अब गांधी जी लंगोटी कब लगाए, ये कोई लॉजिक है क्या पूरा? या आप उससे करंट अफेयर में जा रहे हो तो करंट अफेयर में आप उससे योजनाओं के बारे में पूछो जिससे वो अपने जीवन में, अपने आसपास के लोगों के जीवन में परिवर्तन कर सकता है, उसकी अवेयरनेस को जानने की कोशिश करो। अब गांधी जी ने लंगोटी कब लगाई, ये कोई लॉजिक होता है क्या? आप ये मतलब खुद देखो, पेपर बनाने वाला मतलब क्या करके बैठा था? ये कोई लॉजिक नहीं होता, ये तरीका नहीं होता। ये ये दिख रहा है कि आंख बंद करके पेपर बना दिया गया, आंख बंद करके पेपर बना दिया गया और बच्चों के साथ मजा मजाक किया जा रहा है। ठीक है, मैथ है जैसे, ठीक है आपने कैलकुलेटर कैलकुलेशन वाला दिया, उलझाने वाला दिया, आप दे सकते हैं, बट ऐसा तो ना करो ना। अब इसमें चीजों ऐसे करो कि आप आ, कुछ चीजें हैं उनको थोड़ा सा आप लेंदी रख दो, कुछ चीजों को आसान करो। बच्चों को कम से कम इतना मौका तो दो कि वो एक अच्छा खासा स्कोर कर पाए। वो बेचारे आगे की उम्मीद में तो पेपर देने जाते हैं। अब आपने सेंटर बहुत दूर दूर डाल दिए, कहीं दूर डाल दिया, किसी का 200 किलोमीटर डाल दिया, अब वो कम से कम बेचारा बेरोजगार बच्चा, उसके बाद पैसे ही कमी, और आप ऊपर से उसका मतलब ऐसा मजाक बना रहे हो। ठीक है, करंट अफेयर जो है, करंट अफेयर आप कहीं कई जगह तो बहुत बढ़िया पूछ रहे हो, कई जगह आप चीजों को बहुत ज्यादा लंबा घुमा फिरा के ले जा रहे हो, घुमा फिरा के आप प्रश्न पूछ रहे हो। तो टेंथ लेवल के तो पेपर है दोस्त, आप आपको ये मतलब समझना चाहिए आयोग को भी कि बच्चों के साथ इस तरह से मजाक करना आयोग बंद करे। और इसमें ना मैं सच बता रहा हूं, इसमें ये एक जो कट ऑफ वाला मुद्दा है, ये एक फिक्स कट ऑफ इसमें रखनी चाहिए, जिससे बच्चे के दिमाग में ये रहे कि भाई मेरे को इतने क्वेश्चन करके आने हैं, बाकी मैं छेड़ूंगा ही नहीं। और दूसरी बात है, इतने क्वेश्चन अगर उसके आंसर की में बन रहे हैं तो वो फिर आगे के एग्जाम्स की तैयारी करे। ठीक है, वो आगे के एग्जाम्स की तैयारी करे, उसको पता है भर्ती है, मेरे को मौका मिलेगा, वो बच्चे को मौका दो। ये कोई तरीका नहीं होता कि हम जितनी भर्ती निकालेंगे उसमें एक सट्टे के आधार पर हम चीजों कर लेंगे। तो आप बच्चों के साथ भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हो। और पेपर ऐसा बनाया जैसे मतलब सीधे इसी से कट ऑफ लगा के आप नौकरी दोगे। साथ में यहां पर आप देखने, और कोई नहीं इस बात को बोलेगा, ठीक है, ये बात बोलनी चाहिए, पढ़ाना भी जरूरी है, बोलना भी जरूरी है, इन बात को बोलना चाहिए। साथ में देखो उपस्थिति की अगर बात करें तो 28 अक्टूबर में टोटल जो 10,03,768 बच्चों को पेपर देना था, ये कल का डेटा है, और लगभग आज भी इतना ही, मतलब ये चीजें आपकी रहेंगी, मोटा मोटा वही परसेंटेज रहेगा जो कल का था आपका। और कुल मिला के एग्जाम किसने दिया, 6,23,732 बच्चों ने एग्जाम दिया। कुल मिलाकर के आपके टोटल प्रेजेंट बासठ परसेंट रही, लगभग लगभग आपके 38% बच्चों ने पेपर छोड़ दिया, मतलब मोटा मोटा 60% ही आपकी यहां पर उपस्थिति है, 40% बच्चों ने पेपर छोड़ दिया है। क्यों छोड़ दिया? क्योंकि उनको पता है कुछ होना ही नहीं है, कोई लॉजिक ही नहीं है इस एग्जाम का। ठीक है, यदि आप टेट की तरह से इसको रखते तो कितना बढ़िया होता, बच्चों का जीवन सुधरता। बाकी घबराने की जरूरत नहीं है किसी को, अगर किसी को लग रहा हो कि कट ऑफ बहुत ज्यादा ऊपर जाएगी, ये जाएगी, तो कट ऑफ की तो बात ही नहीं है। जो कोई आदमी कट ऑफ की बात करता है कि पैट की कट ऑफ कहां लगी, क्यों भाई, ये कोई नौकरी देने वाला एग्जाम है क्या? कट ऑफ तो एग्जाम वाइज वो लगाएंगे, अपने हिसाब से लगाएंगे, तब पता लगेगा। तो ये बहुत हृदय विदारक है, दुखद है, ऐसा बच्चों के साथ नहीं करना चाहिए और कम से कम ढंग से आयोग को चयन प्रक्रिया को संचालित करना चाहिए। इसी बात के साथ आप देख रहे थे ramjikipathshala, मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।